नमस्कार मैं हूँ लखान राजपूत आप देख रहे हैं तेज इंडे नूज कुरोना वाइरस के संक्रमन के चलते जब भारत के प्रधान मंत्री नरेंद मोधी के द्वारा जंता से अपील की गई थी कि अपने सरीर की इम्मुनिटी पावर बढ़ाने के लिए आइस मंत्रा की इम्मुनिटी पावर बढ़ती है और कोरोना वाइरस के अलावा अन्य वाइरस जो अन्य बीमारियां पैदा करते हैं उनसे सरीर में सुरक्षा होती है और वो इस काड़े का स्वयम उप्योग कर रहे हैं और लोगों को भी इसके बारे बता रहे हैं आज हम उनसे सीधी करने के लिए आज पहुचे हैं ताकि आम जन्मानस तक भी यह कैसे काड़ा बनता है इसमें क्या क्या मिलाए जाता है इसकी जानकारी आप तक पहुचे तो हम जानना चाहेंगे आपके मन में सबसे पहले कहां से आयता कि काड़ा कैसे बनाए जाए और यह आप जनता को आगी आकर और दिखाते हैं मैं बताना चाहता हूं कि हमारे मन में यह तब आया जब हमारे मानिये प्रदान मंत्री नर्यम नोदी जी ने यह इस बात कर जिक्र किया था इस बार जब जब सेकेंड लॉक्डान में करने के लिए वो सम्मोदत कर रहे थे अपनी इम्मिनीटी बनाने के लिए आयुश मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी है काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें इम्मिनीटी बनाने के लिए यह काड़े का उपयोग होता है उस काड़े में करीब 9-10 चीजे रहती है उसको आपन उपयो मात्रा में कौन कौन सेच और टाया required वाटे हैं इसका उपयोग यह 57दी बनाने के लिए यह इघन मात्रा में ही सॉप होती है दोपरकार की सॉप होती ह। सॉप है जो मसालयु In마 आती है之कø यह लॉंग है 50 ग्राम इb इसके लॉंग लॉंग का उपियोग होता है इसमें और उसके बाद लॉंग culture का भी उपियोग होता है है अधर locked लायची के है हल्दी यह बहुत महात्पूर्ण चीज है सारी चीजें 50-50 ग्राम अपन को डालना है और यह हल्दी जो है हल्दी अपन को 100 ग्राम इन सभी चीजों को एक साथ एक आपको खलवट्टे से करके कुचल के और इनको तबे में डालकर इसको शेकना है जब इनकी नमी खतम हो जा फिर इसको कैसे उपयोग कर सकते हम अब हम आपको बताना चाहते हैं इसको उपयोग अपन को ऐसे करना है कि गुड़ के पानी पहले पानी डालना है जैसे चाय बनाते ना अपन तो गुड़ डालना है उसमें पानी में और जितना आपन को उपयोग करना है दो कप चार कप पांच कप, छे कप, जितना भी उप्योग करना है, तो जितना कप आपको उप्योग करना है, उससे आदी मातरा में अपनको ये चूर डालना है, और डवल मातरा में गुर डालना है, जिससे की ये आपको ठिक ठक साद में भी कड़वा न लगे, तो गुर के साथ आपको ये च खनक भी जाए तो दो कप आपका तयार है और जैसे ही आपने चुन डालना है उसके बाद थोड़ी देर बाद आपनको पांच-छे तुलसी के पत्ते डालना है यह सवलो संजीवनी है यह बहुत मतलब अपने आयवर्दिक में भी कहा गया है तुलसी का पत्ता हर एक विमारी क दालना है क्यों क्याबों कि इसलिए डिखुरा है ती हमारे बाद पियोग ने करते हैं तो बहुत फाईदा करता है इसलिए हलदी तक हमार्य इसमों बहुत उप्योग है तो आप सभी लोगों ने ये काड़े का कैशे बनाना है अभी तक आपके मन में ये चलता होगा कि हम काड़े का जिक्रत तो किया है प्रदान मंतरी ने लेकर ये किन किन चीजों से बनता है ये अभी जानकारी लोगों को नहीं थी ये जानकारी हम आप सभी को बताने के लिए आज बता रहे हैं जिससे कि आप काड़ा घर पे बना सके और इसका उपियोग कर सके और इसको ज्यादा ठंडा होने की जरूरत नहीं है इसको गरम जितना गरम हो सके उतना गरम तीएंगे न तो गले में जो फायदा करेगा आपका अगर कोई भी संक्रमन है तो यह खतम हो जा ही है और हम लोग प्रियास कर रहे हैं कि जो साथ बाते में मुदी जी ने हमको बताई थी हम अपनी इस लाव डॉन की दिन्चरिया में लाएं तो ऐसा नहीं है कि हम करोशना से जीतेंगे हम भारत करोना से जीतेगा और करोना हरेगा तो आप थे समाज से भी गिर्जा पाट कर जी जो लगातार बैसे तो गरीबों की अपने सहरवासियों की मदद करने के लिए हमेशा तत पर आंगे रहते हैं तो दीजी के दौरा ये आभान किया गया था कि कोरोना वाइरस के संक्वर से बचने के लिए आप भी अपने घरों में काड़ा बना कर यूज करें इम्मूनिटी पावर बनाने के लिए आर्विदिक अस्पतालों से दवा लेते रहे और ये तभी से इस काड़े को सेवन अ गरजा पारकरजी से जाना तो आप भी इसको घर में बनाए और इसी मातरा को लेते हुए इस काड़े को बना कर इसका उप्योग करें ये आप इसे कोरोना वायरस के संक्मर से बचेंगे ही साथ में अन्ड भीबारियों के संक्रमर से भी आप बचेंगे तो आप पूरी तरह जहां सासन पर सासन मुस्तहदी से पूरी देश को पूरी देश की जंता को बचाने के लिए राद दिन मेहनत कर रही है तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप अपने प्रती अपने परवार के प्रती अपने सहर के प्रती सजग रहे और जागरो करते रहे लोकडाउन के दिसान निर्दोसों का पालन करते रहे तो हम अगली बार पुना एक नई चीज के साथ आपके सामने उपस्तत होंगे